Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, सर्दियाँ चल रही हैं और क्या आप जानते हैं कि ड्राई फ्रूट्स आपके लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकते हैं? प्रेगनेंसी में पिस्ता के कई फ़ायदे हो सकते हैं। ये प्रोटीन, फाइबर और हेल्दी फैट का एक अच्छा स्रोत है। तो आज मैं आपको प्रेगनेंसी के दौरान पिस्ता खाने के कुछ ज़बरदस्त फ़ायदे बताने जा रही हूँ। देखिए, पिस्ता आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपके पूरे शरीर में सूजन को कम करने में काफ़ी मदद कर सकते हैं। पिस्ता में मैग्नीशियम होता है जिससे ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। ऐसे में प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ के जोखिम को कम किया जा सकता है। साथ ही साथ प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप पिस्ते का सेवन करते हैं तो दोस्तों इसमें विटामिन बी ट्वेल्व की खुराक होती है और इसको लेने बी ट्वेल्व होता है जो पिस्ता में बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है। यह विटामिन गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये जन्म दोष को दूर करने में काफ़ी मददगार होता है। पिस्ता पोटेशियम का एक बहुत ही अच्छा स्रोत होता है जो आपके शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए ज़रूरी होता है। ये प्रेगनेंसी के दौरान सूजन कम करने में काफ़ी मदद कर सकता है। पिस्ता प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज से राहत दिलाने के लिए भी मदद कर सकता है क्योंकि इसमें डाइटरी फाइबर होता है जो नियमित मोशन को बढ़ावा देने में मदद करता है। पाचन के लिए पिस्ता बेस्ट माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि प्रेगनेंसी के दौरान पिस्ता खाने से आपको मानसिक स्वास्थ्य बेहतर होता है। इससे आपकी मेंटल हेल्थ तंदुरुस्त होती है। नट्स में ट्रिप्टोफैन एमिनो एसिड होता है जिससे आपका मूड और ज़्यादा बेहतर होता है। मूड स्विंग की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। पिस्ता को नाश्ते के रूप में खाया जा सकता है। आप दलिया, दही, मफिन, कुकीज़ और केक जैसी चीज़ों में इसे मिलाकर इसका सेवन कर सकती हैं। लेकिन अगर गर्मी का मौसम है तो बहुत कम मात्रा में दिन में दो पिस्ता ही आप खाएं और सर्दी के मौसम में चार से पाँच पिस्ते आप खा सकते हैं। लेकिन इसकी अधिक मात्रा का सेवन नहीं करना है आपको क्योंकि पिस्ता गर्म भी होता है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।